इसके बारे मैं बात करूंगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दबा देना मैंने सुनाए के एक्स्पेंडिबल्स इंडिया में बन रही है आर यू सीरियस नहीं ऐसा कुछ नहीं है बट कल कुछ ऐसा हुआ के मेरा दिमाग घूम गया मेरे जो मोस्ट फेवरेट अक्टर है संजेद दत साब उन्होंने अपने इंस्टाग्राम एंडल पे कुछ पिक्स ऐसी शेयर करी जो इंडियान एक्स्पेंडिबल्स से कम या फिर बॉलिवुड की सेवियर से जादा मुझे कुछ नहीं लग रहा था क्यूंकि एक्सपेंडिबल्स एक बहुत बड़ी फ्रेंचाइजी है हॉलिवुड की जो की सिल्वेस्टिस सलोन की खुद की फ्रेंचाइजी है जिसमें सारे एलीट अक्टर्स एक्शन एक्शन हीरोस हमें देखने को मिलते हैं हुण हमारा ड्रीम भी है के इंडिया से कोई एक बंदा कभी जाके उसमें परफॉर्म भी लेकिन जब वो पिक्चर संजद ने पोस्ट करी वह पिक्चर क्या थी मैं आपको दिखाता हूं वो ये पिक्चर थी संजिद अधने जब ये पिक्चर पोस्ट करी मुझे ऐसे लगा कि यार ये कुछ है इस इस सम्थिंग नेक्स्ट लेवल विज इस कमिंग आप जैसे इन लोगों ने बीड़ा उठाया हो के अक्षे कुमार जैसे अक्टरों से नहीं हो पाएगा क्योंकि वो सिरफ जुबान केसरी और रेट अंड वैट की सिक्रेटर बेजने जो गए है कि लेट सी केस बार ये क्या लेकर आता है देखो यार बॉलिवूट से एक्चुली ओनेस्ली जादा उमीद तो रही नहीं है किसी को क्योंकि साउथ की कॉपी बना सकते हैं मैक्सिमम वो भी साउथ वाले डिरेक्टर आज की रेट में खुद बनाने लग गए तो ओरिजनल कंसेट्स को वैसे ये वैल्यू नहीं देते राइटर वहाँ पर बॉम्बे में पड़े हुए सड़ रहे है इन्हें उरिजनल कंसेट्स की कोई वैल्यू नहीं है तो जो चूती है प्रोड्यूसर बैठे है उनसे हम क्या ही एक्सपेक्ट कर लेंगे लेकिन अब ये जो पिक्चर है ये मुझे एक उमीद देती है कि हाँ हमें एक हाड कोर एंटरटीनर देखने को मिलने वाली है आपको क्या लगता है कॉम्बिनेशन ओफ दीज फोर चलो मैं इलाबरेट करके बात करता हूँ अगर मैं बात करूँ एक करेक्टर है जैक किशन जो की प्ले करने वाले हैं जैकी श्रॉफ जी अब इनकी कॉमिक टाइमिंग लगा लो अब इनका एक्शन लगा लो हम सब जानी जान हमें सब पता है कि ये कितने कैपेबल है जैन अक्टर तो फिर वह उमीद तो अपने बढ़ी हो जाती है और जब उमीद की बात आए और इंडस्टरी के one of the finest actors जो की है मितुन दा मितुन चकरबती जिनने इस फिल्म में येडा भगत बुलाया जाएगा ये पोस्टर सामने आए तो तुमें क्या लगता है मेरी उमीद नहीं जागीगी मेरी उमीद भर भर के जागेगी क्योंकि इनका भी मैं बहुत बड़ा फैन हूँ प्योंकि जो करेक्टर्स इनों ने करे हैं आज पास भी नहीं आता कोई इवन एक फ्लॉप फिल्म आई थी वीर उसके अंदर भी ये फिल्म से हटके दिखे थे तो मतलब बहुत उमीद है मुझे इस सेक्टर से भी और मतलब क्या उमीद बांदी है इस बार बॉलिवूड ने मैं हिल गया हूँ सोच के ये इंडियन एक्स्पैंडिबल्स हो सकती है और एक्शन वाला बैक्राउंड है अगर इनकी कॉमिक टाइमिंग की बात करो तो वो भी नेक्स्ट लेवल है अक्टिंग की बात करो तो डाउट ही नहीं आता सर और अगर हम बात करें इस अक्ट रगी पपा उफ एक्शन दे एक्चुल बाप उफ एक्शन इस सनी देवल हमारे एलु ध्याना के सनी बाजी एक अलगी प्यार आता है इनको देखके बिकाज इनके पिता जी की वज़ा से मैं सीरिसली बताऊंगा सनी देवल से जादा मैं दर्मिंदर बाजी का खयान हूँ आप ये देख लो 80 साल 85 साल के दर्म बाजी हो गए है और मैं 32 साल का हूँ हमारे मूँ से आज भी उनको पाजी निकलता है मतला इतना जादा रिलेट करते हैं मैं एक स्टोरी बताऊंगा तुम्हें कि दर्मिंदर सर जब बॉलिवूड में गए थे अक्टर बनने से पहले उससे पहले वो लुद्याना में अपने स्टडी, कॉलेज, स्कूल, बंक करके आते थे एक सिनेमा होता था मन्जू सिनेमा जहां पर मेरा पुराना घर था उसके पास में ही था वहाँ पर भाग के सानेवाल से फिल्म देखने आते थे चुपके और आज खुद फिल्म में बना रहे हैं मेरे माइंड में कुछ नहीं है मैंने कोई रिसर्च नहीं करी मैंने कोई दिमाग नहीं लगाया लेकिन अगर मैं बात करूँ यहां पर दा गॉड और स्वैग संजेद दत बाबु भया खतरनाक सीन होने वाला है भाई मेरी टीम आर जी यानि के मेरे सब्सक्राइबर्स मेरे सब प्यार करने वाले मुझे सरफ यह बताओ कि यह कॉम्बिनेशन अगर इकठा हमें देखने को मिलेगा और वो भी मतलब एक्शन पैक हो तो मतलब नेक्स लेवल आप इन चारों को क्या करते हुए देखना चाहते हो कॉमेडी एक्शन क्या करते हुए देखना चाहते हो कमेंट्स में बताना मुझे यह एक्च्वल में एक्सपेंडेबल्स वाली फीलिंग दे रही है अगर आप बात करोगे मुझे एक्च्वल में एक्सपेंडेबल्स वाली फीलिंग दे रही है अब इस पोस्टर को देखो अगर ये एक्चल में पोस्टर हुआ तो अरे नेक्स लेवल थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूं तो ये देखो अगर ये पोस्टर हुआ तो मतलब इदर आजाओ ये बताओ ये देखके तुम्हें क्या लग रहा है कि क्या ही उमीद होगी यार मुझे इस फिल्म से नेक्स लेवल न आपको कैसे लगी ये वाली अफडेट यार मैं तो खुद हैरान हूं पहली बार किसी की इस्टाग्राम की फोटोस पे रियाट कर रहा हूं और दाट तो आप संजे दद कहींद अच्छा आप गलती से देख ले और मेरे को फोन करके गालिये दे तुने मेरा गंटेंट चुरा लिया क्योंकि जेनरली नीचे कमेंट्स आएंगे अपना भी कुछ कर ले भाई आप तुम्हें अपना नहीं दिख सकता जो ये लिखते हैं इसी तरीके के रियाक्शन और अपडेट्स आप लोगों के लिए स्टेए ट्यून कीप वाचिंग मज़ा आने वाला है क्योंकि ये एक रोलर कोस्टर होने वाला है